सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो पड़े ही असाने से तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कोडिंग डिकोडिंग से रिपीट होने वाले कोशन के वारे में और उनकी प्रैक्टिस करते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक ऐसा कोशन दिखा देता हूँ जिसे देखके आप हैरान रहे जाएंगे और मेरे से ये कहेंगे कि सर आपने ये वीडियो पहले क्यों नहीं बनाई तो चलिए दोस्तों वो कोशन देखते हैं देखे दोस्तों ये हमारा जुलाई 2018 का कोशन पेपर है और इसके अंदर कोशन नमबर देखे 22 इसके अंदर देखे दोस्तों ये जो सीरीज ओपर दी हुई है इसे आप एक और बिलकुल अच्छे से देखिए ध्यान में देखिए देखिए मैं बता रहा हूँ आपको इसके अंदर ए बी डी डी जी के एच एम एस एम टी बी और एस बी एल ठीक है दोस्तों यहाँ पर आपने देखे लिए और अब हम देखते कि पहले कहां पर रिपीट हुई है अब यह देखिए दोस्तों ये है हमारा नमबर 2017 का कोशन पेपर इसमें ही यही कोशन नमबर देखते कि बिल्कुल सेम कोशन हा आपको एक बार फिरसे मैं यह दिखा देता हूं यह देखिए दोस्तों इसके अंदर यह रहा बिल्कुल सेम कोशन है ABD, DGK, HMS, MTV और इसमें जो है एक्स्ट्रा दोस्तों SBL दिआ हुआ है और इसके अंदर क्या था? इसके अंदर SBL नह हुआ है यह देखिए दोस्तों इसमें नवंबर 2017 के इंदर यहां पे एम टीवी तक दिया था लेकिन जुलाई 2018 में इन्हों ने एक और शीरीज आगे दे दी और इस सीरीज से अगली सीरीज इन्हों ने पूछ ली तो यहां से आप देख सकते हैं दोस्तों कि किस तरह से बिल्कुल डिट्टो कोपी कोशन रिपीट हो रहे हैं बार बार और दोस्तों हमने इसके अलावा भी काफी तरह की वीडियो बना रखिय कि हमारे लिए old paper करना कितना ज्यादा important है और दोस्तों आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप old paper करते हो paper first और paper second और उन्हें analyze करते हो देखते हो कि किस तरह के question repeat हो रहे हैं कौन से topic repeat हो रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको विश्वास के साथ कहता हूं कि आपका exam mat clear हो किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के study notes देते हैं theoretical videos देते हैं इसके साथ 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper देते हैं with topic wise question जैसे कि आज तक research के question आचुके हैं वह हमने अलग करके हैं teaching के question अलग करके हैं इस तरीके से सभी 10 unit test है जो question है आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर्ट question आया था तो इसमें देखते हैं कि किस तरह से करेंगे दोस्तों इसमें इस तरह से series दी हुई होते हैं और हमें देखना कि अगली series क्या आएगी दोस्तों इसके लिए आप क्या कीजिए सबसे पहले जो digit दी हुई है यहां पर यह इस तरह से आप लिख लिजिए सभी की सभ करने की कोशिस करेगा ठीक है तो हम लाश्ट के जो डो डीजिट है उन से शुरुवात करते हैं अब देखे सभी की जो बीच की और लाश्ट की जो डीजिट है उनके अक्से वो अंखम लिख लेंगे इसमें देखे दोस्तों जैसे कि यहां पे आप देख सकते बी दो पे आता लिख कर आता है और देखे दोस्तों अब हमें क्या करना है अफिर आगे देखते हैं इन दोस्तों में कितने का डिफरेंस हैIR इसमें 6 का है फिर के देखते हैं आगे इसमें साथ का है और फिर इन दोनों में आठ का डिफरेंस है इस तरह से हमें इन दोनों में डिफरेंस देखना है कि बीच बीच के जो अक्सर है उनमें कितना डिफरेंस है यहां से हमें पता चल रहा है यानि कि पांच का छे का साथ का आठ का और आगे ज लाश्ट का जो अक्सर है D और के अंदर देखते हैं D हमारा 4 पे होता है के हमारा 11 पे इस तरह से हमने लिख लिया यह तो इन दोनों में देखते हैं तो 7 का डिफिरेंस है और फिर K और S के अंदर देखते हैं 8 का है फिर S और B के अंदर 9 का है और फिर B और L के अंदर दोस्तो 10 का अंत्र है इस तरह से हम देख सकते हैं तो अगला जो अंत्र आएगा वह कितने का ओएगा 11 का अंत्र आएगा तो दोस्तों हमें क्या करना है कि यहां पिर जो बी है इसमेंए 9 करेंगे बी और यानि कि बी में नो जोड़ेंगे बी अपना दो पे होता है और नो जोड़ेंगे तो 11 हो जाए 11 यानि कि के यानि कि हमारा बीच का जो अकसर होगा वो क्या होगा दोस्तों बीच का हो जाएगा अपना के और लास्ट का क्या होगा लास्ट का देखते हैं यह लास्ट का यहां सकते हैं यहां से आखे कितने होना चाहिए ज्यार होना है यहां से ही सबीके 21 चाहिए तो मिलाख के दोस्तों 17-33 हमारा हो जाएगा और 23 पी हमारा कून्सा अकक्षर आता है दोस्तों आपको पता है धाल व आता है तो हमारा उन्हेंर रही raising option number third और यहाँ पर एक चीज और देख सकते हैं दोस्तों आपकी हमारा जो answer आया है के और डबलू आया है last के अंदर के डबलू केवल और केवल इसी के अंदर है और किसी के अंदर नहीं है तो इस तरह से हमारा जो right answer है वो भी हो जाएगा तो इस तरह से आप दोस्तों निकाल सकते हैं इस question को तो आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौनशा question है अब देखे दोस्तों ये भी हमारा जोलाई के अंदर आया था इसे हम किस तरह से करेंगे इसमें देखे दोस्तों एक code दे देते हैं कहते हैं कि इस कोड को इस तरह से यानि कि इस तरह से लिखते हैं तो इस कोड को कॉलकता को हम कैसे लिखेंगे अब ये देखिए दोस्तों जुलाई 2018 का कोशन पेपर है इसके अंदर इन्होंने कहा है कि वारानशी को हम इस तरह से लिखते है तो कोलकता को हम किस तरह से लिखेंगे अब देखिए दोस्तों इसके अंदर हमें क्या करना है सबसे पहले हम वरानसी और ये जो है डिजिट इन दोनों को हम इस तरह से लिख लेंगे और फिर उनकी हम नम्बरिंग देंगे नम्बरिंग देने के बाद दोस्तों हमारा कोशन बिलकुल असान हो जाता है यह देखिए इन सभी की हमने यहाँ पे देखिए हमने इन सभी के नम्बरिंग दे दी है और नम्बरिंग के बारे में मैंने कल वीडियो डाली थी वहां से आप असाने से देख सकते हैं कि किस तरह से हमें नम्बर याद रखने है और आगे फिर नीचे भी हमने दे दिया है तो अब इन में हम difference देखते हैं अब देखिए इन दोनों के अंदर difference एक का है फिर आगे दो का है फिर तीन का है फिर च्यार का है फिर पांच का फिर छे का साथ का आठ का तो आगे जो यानि कि आगे हमें जो digit बनानी है आगे तो वो कैसे बनेगी दोस्तों उसके अंदर भी क्या होना चाहिए एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ का डिफिरेंस होना चाहिए यानि कि कोल कता के अंदर हम क्या करेंगे के के अंदर हम एक एड करेंगे तो क्या होगा के कितने पर होता है अपना ग्यारा पर होता है और एक add करेंगे तो कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा और 12 नमबर पे अपना क्या आता है एल आता है और एल से दोस्तों हमारे कौन कौन से option बन रहे हैं एक तो option number 4 और एक option number 1 बन रहा है ठीक है यहां से हमारे यह जो दोनों यह यहां से cut हो जाएंगे अब हम आगे देखते हैं आगे दोस्तों आप क्या कीजिए कि लाष्ट के तीन अक्सर ले लीजिए और उनका निकालिए ठीक है यह जो लाष्ट के 80 है इन तीनों को ले लीजिए और निकाल के देखिए और देखिए लाष्ट में तीन किसके अंदर मैच कर रहे हैं तो इस त लिखते हैं दोस्तों आगे कौन सा कोश्चन है और आगे देखिए दोस्तों ज्यादा तर जो कोश्चन होते हैं वो आसान ही होते हैं लेकिन कई वार डिफिकल्ट कोश्चन भी आ जाते हैं लेकिन दोस्तों अगर हम प्रैक्टिस करते हैं बार वार तो हमारे लिए बिलकुल असान हो जाता है अब इसमें देखिए दोस्तों हमारे पास कोवलेंट दिया है और इसका जो कोड दिया है इन्होंने ये दिया है और आगे हमें एलिफेंट का बताना है तो देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे सबसे पहले जो कोवलेंट है सबसे पहले अपना से हम numbering देंगे इनको और फिर हम देखेंगे कि कहां पर क्या match हो रहा है तो दोस्तों यहां पर आप इस picture में देख सकते हैं कि कहां पर क्या हो रहा है यह देखें यहां पर C है तो C का फिर यह D कहां पर जा के आ रहा है यहां पर भी आ रहा है और यह 15 का फिर 16 यहां पर आ रहा है बाइस का तेईस यहां पर आ रहा है तो इस तरह से आपको दोस्तों थोड़ा उसके अंदर देखना है एनलाइज करना है कि कहां पर क्या मैच हो रहा है क्या हमारी सैटिंग बन रही है उस हिसाब से हमें कोशन को करना है तो दोस्तो आपको यहां पर थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे बार बार प्रैक्टिस करोगे तो यह हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाता है तो आप इनकी प्रैक्टिस करके देखना आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाएंगे य यह देखे दोस्तों इन सभी में एक एक पलस किया हुआ है C के बाद में D यहाँ पे आ गया O के बाद में हमारा P यहाँ पे आ गया V के बाद में हमारा W यहाँ पे आ गया इस तरह से आप देख सकते कि पलस एक किया हुआ है सबी में लेकिन उनकी जो position है वो इन्होंने change कर दी है थोड़ी सी तो ये हमें देखना है कि कौन सी position पे कौन सा अक्सर आ रहा है तो इस तरह से हमें ये करना है और आगे देखते हैं आगे किस तरह के question आ सकते हैं अब यह देखे दोस्तों यह हमारा अगला question है कि hospital को इस तरह से लिखते है तो biological को किस तरह से लिखेंगे तो इसके अंदर दोस्तों कुछ भी plus या minus नहीं हो रहा बस इसके अंदर क्या है कि जो इसके अंदर क्या हो रहा है दोस्तों जो अक्सर की जो position है वो change कर रहे हैं सारी position आप यहां से देख सकते हैं दोस्तों वही बात मैं आपको बार बार कहा रहा हूं कि आप कोशिश करके देखे ट्राइक करके देखे जब बार बार आप question करोगे तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि कौन सा question हमें किस तरह से करना है और दोस्तों अगर आपको हमा करने वाली वीडियो को साने से देख सके थैंक्यू दोस्तों दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा पेड़ कुर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मोक टेस्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमा आपको हमारा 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